हाई आज से हम लोग सीरीज आपकी स्टार्ट कर रहे हैं जो आपका जेके बैंक पियो बैंकिंग एसोशियर का एक्जाम है उसके लिए मैं इसके साथ साथ आपको रिजनिंग के टॉपिक्स की भी जो वीडियो हैं वो रेगुलरली मिलती रहेंगी सो स्टुडेंट्स कुछ इस तरह का प्लैन रहेगा हमारा टोडल एराउंड मैं 300 कोश्चेंस आपको हर एक टॉपिक के बेसिक के साथ उसके शॉटकट्स के साथ आपको करवाऊंगा ताकि आने वले टाइम में आप जो है अपने कॉंसेप्स को बहतर बना सके बट बिफोर द स्टुडेंट्स मैं आपको बता देता हूं मेरा दो साल का अपना एक्स्पिरियंस है बेंकिंग एक्जामिनेशन का मैंने काफी सारे एक्जाम्स क्रेक करे हुए हैं तो स्टुडेंट्स लेट उस स्टार्ट विदाउट एनी डिले आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा यह आपका फाइव मार्स का टॉपिक है पांच कोशन इसमें आपके आते हैं और कुछ इस तरह के आपके आपके आप्शन वहाँ पे रहते हैं मैं आपको थोड़ा डिटेल कर देता हूं क्वाड्रेटिक का मतलब होता है इक्वेशन्स हैविंग डिग्री 2 मतलब ऐसे एक् 2 clear इस तरह की equation को हम बोलते हैं quadratic equation जैसे मैंने यह लिखी इसकी highest power आप देख सकते हूं variable की कितनी है 2 clear और एक और एक और example ले लेते हैं इस तरह की equations आपको वो हर question में 2 equations देगा clear हर question में आपको 2 equations देगा आपको क्या करना होता है इनके solutions या फिर उनको roots बोलते हैं जो आपने class 10th 9th में बढ़े होंगे equations के root को निकालना दोनों के दोनो roots इसके निकालने होते हैं then second equation के निकालने होते हैं फिर उनका comparison करना होता है मान लो मैं इसके जो 2 solution आ रहे हैं उनको मान रहा हूं x1 और x2 किसके first equation के फर्स्ट एक्वेशन के जो रूट सारे उनको माना x1, sorry x2, और जो second के आए को मैंने लिख लिए y1, यह मैं सिर्फ एज्यूम कर रहा हूँ, आपको concept को ब्रीफ कर रहा हूँ कि यह topic basically है क्या, तो आपको यह बताना होता है कि x की जो दोनों values है, या तो य से दोनों values से बड़ी होंगी, चोथा केसी यह बनेगा, y या तो एक value बड़ी हो और दूसरी x की किसी value के बड़ी हो, या फिर एक case यह बन सकता है x और y की दोनों values आपस में बराबर हो या एक case इसके साथ ओर बन सकता है can't be determined इसको c and e को बोलते हैं can't be determined मतलब ऐसा गी case बन सकता है जिसमें हम इनके बीच का relation नहीं बताव सकते चोटी example लेते हैं can't be determined का case मैं आपको समझा देता हूं क्या होता है मानलो x की values मेरे पास आ रही है एक आ रही है आपकी 2 एक आ रही है 3 clear और इसकी एक value आ रही है y की value एक आ रही है मेरे पास 1 एक आ रही है 4 अब मुझे बताना होगा कि x और y का आपस में क्या relation है तो यहां से देखते हैं क्या relation बन रहा है देख अगर मैं 2 को compare करूं y की दोनु values से तो 2 एक जगा तो 1 से बड़ा है तो दूसरी साइड यह क्या है छोटा है clear तो यहां से हमें clear evidence मिल जाएगा कि इनके बीच का जो कोई भी message जो relation है नहीं बनेगा इस तरह के question में आप लोग क्या tick करोगे option number 5 that is can't be determined clear क्योंकि एक value उसकी बड़ी आ रही है एक value से छोटी आ रही है बराबर और equal to का हमारे पास case है छोटा और equal to का case है बट एक value बड़ी हो जाए एक छोटी हो जाए ऐसा हमारे पास case नहीं है clear so students इसी चीज का हम लोग use करके आपके shortcuts बनाते हैं और इसी दिया मैं आपको बोल रहा हूँ कि 5 number जो है वो आप 2 minute में ले सकते हो yes students it is possible मैंने लिये हुए है clear so without delay question number 1 पे चलते हैं और मैं आपको दीरे-दीरे cases को समझाता हूँ but before that आपको यह जो मैंने एक चार्ट सा बनाया हुआ है equation का sign और root का sign यह समझना पड़ेगा इसी के basis पे जो है आपके सारे के सारे shortcuts जो है वो निकल के आएंगे clear so यहां से question भी है और equation के sign मैं आपको समझाता हूँ because students यह जो sign मैंने लिये हुए है plus और plus यह मैंने लिये हैं आपके equation के sign जैसे यह equation है clear मुझे इसके निकालने हो roots roots में हम लोग बात में चाहेंगे बस अब भी हम सिर्फ यह समझा रहे हैं कि सिर्फ sign की help से हम लोग direct relation बता सकते हैं किसी question का यह नहीं बता सकते हैं तो इस question में देखो इसके sign मेंने इसके अगर हम लोग sign की बात करें तो यह question के sign है आपके यह आपके roots के sign है और याद रखना है जिस order में यह लगे हो उसी order में आप लोगों ने इनको arrange करना होता है दीरे दीरे समझोगे यह sign है आपका minus or plus तो इसमें से देखो कौन सा case है यह बनेगा minus or plus तो यह वाला case है अब मुझे इतना तो पता चल सकता है यह जो है ना इनके roots यह इनके solution के roots है के signs है clear minus plus अगर आपका किसी question में हो तो उसके जो roots आएंगे दोनों positive आएंगे plus और plus में clear आप देखो second case है plus plus तो plus plus का case बनेगा आपका minus minus का clear तो अब इस question को बिना solve की हम लोग कैसे answer टिक करेंगे सिर्फ आप लोगों को यह chart learn करना होगा clear यही चार cases है इसके लावा कोई भी case आपका नहीं बनता है तो plus plus आपने learn करना है minus minus plus आपने learn करना है plus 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 minus आपने learn करना है minus plus और minus minus आपने learn करना है plus minus so students सिर्फ यह chart से आपके पांच में से दो या तीन question आपके एक second में solve हो सकते हैं but आपको यह chart learn करना होगा और अगर ऐसा case ना बने तो हम लोग उसको solve करते हैं आपको आने वाले questions में समझाओंगा clear तो इस question की बात करें अभी इस तक हम लोग फिलाल यह देखते हैं कि आपके signs बनेंगे क्या so minus plus है तो minus plus का यह case है दोनों sign आपके positive आएंगे clear अभी तक हमने calculate नहीं किये rules और root पड़ेगी तो करेंगे नहीं तो नहीं करेंगे इसके देखो plus plus के आएंगे minus and minus plus plus के यह वाला case है आएंगे minus और minus तो हम लोग यहां लिखेंगे minus और minus तो अब आप बताओ students इन दोनों के roots find out करने की जुरूरुत कोई है अगर इसकी दोनों values positive हैं एक ही जो दोनों values होंगी वो बड़ी होंगी किस से बी से कह सकते हैं ऐसा कोई शक है इसमें so clear students इस तरह से आप लोगो sign method इसको बोलते हैं this is known as sign method so quadratic equation by sign method को सीखना और समझना बढ़ दुरूरी है यही चीज़ें आपकी shortcut बनती है clear तो इस question का आपका right answer क्या बन जाएगा a is greater than b तो students आपने देखा बिना solve किये हम लोग इस question का answer कर गए तो आप खुछ सोची अगर आपको यह chart learn हो आप कितने seconds पे जादा से जादा 10 second आपके लगेंगे आप लोग इसका answer mark कर ले जाओगे clear तो यह chart आप लोग ने learn कर ले ना है इसके basis पे ही आपके सारी question से solve होंगे so moving to the question number two question है आपका 16 a square minus 52 a plus 22 कुछ बच्चे क्या करते हैं वो गबरा जाते हैं बड़ी-बड़ी values को देखे कि या अगर इसको middle term split करने पड़ेगी तो क्या करेंगे so students examiner आपके साथ खेलता है वो preliminary examination में आपको ये समझना पड़ेगा वो सिर्फ आपके mind को divert करने की कोशिश करता है ताकि आप paper पे focus ना कर सोको आपकी concentration level को वो check करता है clear so students plus plus अब देखो ये कौन सा case है minus और plus का देखो minus plus ये और minus plus के roots के आएंगे आपके plus plus तो यहां से लिखेंगे सिर्फ इसके roots के sign लिखेंगे नहीं पड़ेगे plus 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 का case है यह वाला case है दुनों root minus minus तो सोचने की जूर्ट कोई नहीं है solve करने की root नहीं है direct हम लोग क्या लिख सकते है x is greater than sorry a और b का case है कि A की दोनों values बढ़ी होंगी B के, तो answer आपका क्या आ जाएगा? A is greater than B. Clear? So, इस तरह से strategy आपकी रहेगी, इस तरह से हम लोग इसके question को easily solve कर पाते हैं. So, in this way, आप लोग इस question को solve करोगे. So, guys, this is sign method. इसके use के साथ आप लोग 10-10 second में questions को निकाल सकते हो, बट वो कुछ particular cases होते हैं, वो सारे मैं आपके साथ discuss कर रहा हूं. Clear? So, moving to the next question, here is the question number 3. और question को समझना बड़े द्यान से, तो अब आपको chart आई हो, blend हो गया होगा, देखो. Minus minus, कौन सा case है? This one. So, इसके roots के आएंगे plus और minus. तो लिखेंगे पहले plus और minus. मैंने कहा, अगर root find करने की root पड़ेगी, तो हम लोग करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे. Clear? So, देखो, plus और minus. Next है, plus और minus. कहा है? Plus और minus. इसका root आगे minus और plus. Minus और plus. So, students, ये भी case, इसमें भी solve करने की root नहीं है. क्यों नहीं है? देखो. इसकी एक value positive है, इसकी एक value negative है. तो मैं यहां से एक relation लिखूंगा, पहला मेरा बनेगा A greater than B. ये समझना बड़े द्यान से. इसकी एक value negative है, इसकी एक value positive है. तो मैं यहां से लिखूंगा A is less than B. So, student, ऐसा कोई भी case हमारे पास नहीं है. क्यों कि यहां तो हमारे पास greater than का होना चाहिए, या less than equal to होना चाहिए, या less than equal to होना चाहिए. greater than और less than दोनों sign एक साथ नहीं आ सकते. इस तरह आप relation इनमें नहीं बदा सकते. That's why it will be considered under the category of can't be determined. I hope students अभी आपको shortcut समझ आ रहे होंगे. तो आप लोगों को करना क्या है आप लोगों को इन साइंस पर पकड़ बनाने है question देखा अच्छा plus minus है तो सिधा आपने लिखना इसके root आएंगे minus plus अच्छा minus minus है इसके root आएंगे plus minus तो compare करके देखना अगर root पड़ेगी तो solve करेंगे नहीं पड़ेगी तो नहीं करेंगे clear? moving to the next question here is question number 4 अब इस question में देखो ये question दिया हुआ है अब इसमें एक variable आपका missing है मतलब जैसे x square है x value value नहीं है तो students इस question को आप direct solve करोगे कैसे करोगे देखो यहां करता हूँ है आपके लिए नीचे let me change the ink of the pen so here is so x square minus 208 is equal to 223 तो आप x की value निकाल ली है इसको दूसरी साइड लेके जाओगे 233 plus 208 करेंगे इसको add 8 और 4 sorry 8 और 3 11 3 और 1 4 और 2 और 2 4 तो x square की value आगे 4 4 1 अब कुछ students यहां पर क्या करेंगे वो सिधा x को पता है यह होता है 21 का square तो वो क्या करेंगे इसको सिर्फ लिख देंगे 21 बट ऐसा नहीं होता students आपको क्या करना होता है यह देखो जब जितनी जिसकी power के उतने ही roots बनते हैं तो इस case में जो आपका x की value बनेगी वो बनेगी plus minus 21 अब यह आती कहां से है समझाना इसको उसने बोला x की वो value जिसका square की आए 4 4 1 तो आप जब minus 121 का square भी निकालोगे तो आपको बता है minus minus plus हो जाती है तब भी आपका root की यह ही answer बनता है students x square अगर कभी ऐसा बने तो आपने उसकी values लिखनी है plus minus 20 plus minus में values लिखनी है इसका मतलर x की एक value आपके पास आई plus 21 दूसरी आई आपके पास minus 21 clear यहां से y की solve करते है value यहीं पर कर देंगे y square अब यह 47 में से 47 minus करना पड़ेगा 371 में से तो करिए 11 में से साथगे 4 अब कोई student paper में ऐसा नहीं करेगा कि वो इसको पहले note करें उसके बाद इसको उपर नीचे लिखे आप direct यहां से subtract करो banking examination के अंदर सबसे जादा important चीज होती है आपको within a time question को solve करना होता है clear 11 में से 7 गए 4 पिछे यहां 6 6 में से 4 गए 2 और आपका पिछे क्या बचेगा 2 clear 11 में से 7 गए 4 और 6 में से 4 गए 2 200 sorry 324 यह कितना बनेगा आपका 324 clear equal to 0 यहां से आप लोग सिधा लिखो गए y square is equal to 324 अब आप लोग देख सकते हो student फिर से वही case बन रहा है यह किसका square है 18 का कैसे बता चला मैंने first class से आपको बोला हुआ है squares आपको 25 तक के y heart learn करने है उसके बाद cubes आपको 1 से लेके 12 तक के learn होने चाहिए clear tables आपको 20 तक के आने ही चाहिए to solve quadratic equation मैं आपको यूज उसका बताने वाला हूँ तो y की values क्या आ रही है देखो y की भी इसी तरह से एक plus 18 और एक minus 18 so students अब roots को compare करने की जूरत नहीं है यह एक case बन गया plus minus दूसरा बन गया plus minus तो अब इनका relation भी कभी भी आपस में नहीं आ सकता यह भी आपका कौन सा case बनेगा can't be determined clear क्योंकि देखो plus 21 को अगर मैं इससे compare करूँ तो मैं लिखूंगा x जो है वो बड़ा है y से अगर minus 21 को मैं 18 से compare करूँ तो मैं लिखूंगा x less than y के तो proper relation कोई नहीं बन रहा that's why कौन सी category में जाएगा यह can't be determined की category clear so students अगर exam में आपको 5 question वो देता है तो उसमें से 2 या 3 cases ऐसे ही बनते हैं जिनको आप the second way solve कर सकते हो so students इनी tricks को master करके इनी चीजों को मैंने अपने शाटकर बना आगे मैंने 35 में से 35 score आप करा हुआ है bank examinations में clear तो आप इन चीजों का use करके आप लोग उस level तक पौन्ट सकते हो so देखते है next question so next question है आपका a square plus 36 a plus 3 to 4 सबसे पहला काम क्या करना होता है मैंने क्या बताया roots के sign लिखने होते है plus plus के लिखो minus minus तो इसके roots आएगा आपके minus और minus यह आएगा आपका minus plus तो minus plus क्यों होते हैं plus plus so students अब छोटे बच्चे को भी पता है इसको compare करने की दूर तो पड़ेगी no क्योंकि negative number हमेशा छोटे होंगे किस से positive number से चाहे हो ऐसे कितने भी बड़े हो जाए clear तो इसका आप direct लिख सकते हो a जो है वो छोटा होगा b से a की दोनों value छोटी होंगी b से तो right answer आप क्या करोगे a is less than b clear तो इस तरह से आप 10 10 seconds के अंदर questions को solve कर सकते हो but मैं एक और फिर कह रहा हूँ हर question में यह apply नहीं होता 5 में से किसी 2 या 3 question में आपकी यह trick चल जाएगी clear moving to the next here is your question a square plus 10 a plus 21 equal to 0 28 b square plus 15 b plus 2 equal to 0 तो देखो सबसे पहले sign लेते हैं अगर जूर्थ पढ़ेगे तो solve करेंगे plus plus का आता है आपका minus minus और plus plus का आएगा आपका minus minus अब इस question के अंदर आप director नहीं बता ज़क्ते sign के साथ अब आपको questions को solve करना पढ़ेगा so students इनको solve करने की हमारी technique जो होती है हम उसको बोलते है middle value को क्या करना split करना बट हम छोटे बच्चों की तरह नहीं करेंगे जैसे a square है plus फिर मैं अच्छा ये देखा 21 बनाना है 10 से बनाना है 7 और 3 से बनेगा हम लोग ऐसा लिखना start करते हैं इतना time paper में नहीं होता तो मैं आपको उसके लिए short trick सिखा रहा हूं बड़े द्यान से आप लोगोंने समझना है use इसी का करेंगे middle term का बट direct answers को लिखेंगे देखो अच्छा 21 बनाना है multiply करके plus minus करके आना चाहिए 10 तो दिमाग में सीधा strike करेगा 7 और 3 अब मैंने 7 को यहां लिखा 3 को यहां लिखा तो आपने इस चीज का ध्यान रखना है बड़ी value आपने हमेशा पहले लिखनी है चोटी value आपने बाद में लिखनी है without sign जैसे कुछ बच्चे को यह लगेगा minus 3 बड़ा है no आपने सिर्फ without sign देखना है इस तरह से routine के लिख सकते हो बट उसके लिए आपको tables आने चाहिए जैसे मेरे को यहां 21 दिखा ना मुझे पता था multiply करके 21 लाना है तो मेरे दिमाग में चीजें strike करने चाहिए कि किस-किस combination से आपका 21 बन सकता है 1 और 21 से बन सकता है 21 और 1 से बन सकता है इसके लावा 3 और 7 से ही बन सकता है तो आप cross check कर ले ना जल्दी जल्दी लिख सकते है next देखो 28 को 2 से करना है आपको यह जो multiply करके value लानी होती है वो लानी होती है एक बार यहां पर थोड़ा सा इसको detail कर देता हूं जिन बच्चों को नहीं पता है वो कर लेंगे multiply करके आप में value लानी होती है इन दोनों की multiplication first जो आपका इसका coefficient रहेगा और जो constant value रहेगा तो कैसे आने चाहिए multiply करके 28 into 2 that is 56 और sum यह subtract करके आपकी value आने चाहिए जो b का coefficient हो 15 तो देखो tables कितने important role play करेंगे जैसे आप 56 आपके दिमाग में आएगा आपको लगेगा यह तो 8 और 7 से बनता है करेगा tables learn की होंगे तो तो yes 8 और 7 8 और 7 पंदरा भी होते हैं तो yes यही value आपको यूज़ कर लेंगे 8 और 7 और उसके बाद मैंने आपको चीज़ बताई कि denominator में हमेशा इसका coefficient आपने लेना ही लेना clear यह बन गया 28 यह बन गया 28 अब यहाँ पे देखो A की values को लिख लेते हैं यहाँ पे क्योंकि कुछ बच्चों को बड़ी problem आती है यह चीज़े solve करने में मैं थोड़ा सा आपको इसको easy way में बता देता हूँ minus 8 by 28 और दूसरा है minus 7 by 28 clear अब कुछ बच्चे क्या करेंगे इसको काटना शुरू करेंगे बेटा काटना नहीं है आप लोग उन करना क्या है जो इनके denominator है वही side बना लेने है ताकि easily आप उनको compare कर सो तो देखो अब 7 है इसके नीचे 1 है तो हम क्या करेंगे इसको 28 से ही divide करेंगे और 28 से multiply भी कर लेंगे इसको भी 28 से multiply 28 से divide ताकि कोई भी हमारा rule break ना हो mathematics का अब देखो students ये value काफी बढ़ी आएगे ये भी काफी बढ़ी आएगी कुछ भी आएगा लेकिन minus 28 से बढ़ा ही आएगा clear और ये value क्या है 8 और 7 जब denominator आपके same होगे तब फर्क नहीं पड़ता आपको कि आप क्या चीज नीचे क्या है क्या नहीं है clear ये value आपकी आई है minus 8 और minus 7 ये value कुछ भी आए multiply करने की जूरता नहीं है ये तो पता है कि 8 और 7 से तो बढ़ी ही होगी और आपको पता है जो values negative में बढ़ी होती है वो exact में negative से छोटी होती है clear जैसे 28 को अगर मैं 3 से multiply करूँ तो 8 3 is the 24 3 to the 6 84 बने गए ये clear अब 84 है ये value ये जो भी आएगी 84 से तो बढ़ी आएगी क्योंकि 28 को 7 से multiply करना है compare करेंगे तो यहां से क्या मिलेगा हमें ये जो दोनो values हैं ये इससे क्या होंगी बढ़ी होंगी without a sign but sign के साथ अगर आपको बता है negative में जो value बढ़ी होती है वो exact में छोटी होती है so students ये जो values आपकी रहेंगी sorry a है तो a की दोनों values आपकी छोटी रहेंगी किस से बी से clear ये समझने में आपको time लग सकता है बढ़ जब आप एक तो question को practice करोगे तो ये आपके लिए चीज़ें असान हो जाएंगी कर इस question का right answer रहेगा आपका a is less than b clear moving to the next question yes students question आपका है x square minus 17x plus 72 equal to 0 y square minus 17y plus 70 is equal to 0 clear तो ये आपके 5 इस तरह से आपको option दिये होंगे आपने इन में से एक tick करना होगा clear तो देखते हैं पहले sign देखना आप मैं जैसे मैं paper में करता हूँ वह मैं आपको technique सीखाने वाला हूँ कि मैं कैसे सोचता हूँ और कैसे चीज़ों को solve करता हूँ minus plus मेरे दिमाग में आगे अच्छा इसके दोने जो roots होंगे वो positive होंगे minus plus yes इसके भी positive होंगे direct evidence कोई नहीं है तो solve करना पड़ेगा 72 देखा मेरे दिमाग में टाई करता है या अच्छा 36-2 से combination बनता है 9 और 8 से बनता है 9 और 8 सता है yes बन रहा है 70 तो मैं direct क्लिकता हूँ यहाँ पर 9 और 8 then 70 है 70 मेरा 10 और 7 से बनता है 17 यहाँ पर बनाना था yes 10 और 7 सत्रह होते हैं मैं लिखूंगा 10 और 7 अब मैं देखूंगा आच्छा 9 इससे छोटा है इससे बड़ा है इससे छोटा है इससे बड़ा है जब एक ही नंबर दूसरी वैल्यू से एक बड़ा और एक छोटा हो जाए so students वहीं पर आपको पता चल गया यह कौन सा case है can't be determined इतने ही बस 10 सेकंड के अंदर अंदर या 15 सेकंड 20 सेकंड के अंदर अंदर मैं answer tick कर देता हूँ clear यह कैसे पता चला देखो मैं समझा देता हूँ x की value मैं सिर्फ पहली value को compare करा रहा हूँ देखो अगर मैं 9 को 10 से compare करा हूँ तो x की value बड़ी आ रही है चोटी आ रही है तो जैसे ही एक value बड़ी एक छोटी आ गई आपको बता है कौन साम से tick कर देना है can't be determined I hope अब चीज़ें आपके लिए असान हो रही होंगी so students अगर यह session आपको पसंद आ रहा है तो आप लोग इसको share करें और like जरूर करें अगर यह आपको session पसंद आ रहा है clear moving to the next question quadratic question है simple minus minus के roots के आएंगे plus minus और minus minus के आएंगे plus और minus so student solve करें इसे दूरत है नहीं इसको आपको बता है जब एक value positive है एक negative है और दूसरे की भी positive negative है तो case कौन सा बन जाता है can't be determined clear क्योंकि दोखो यह जो positive value है मैं बताता हूँ कैसे यह जो positive value है भी न solve करके आप सोच सकते हो यह value value x की इस value से बड़ी होगी क्योंकि यह negative है और यह जो negative value है यह छोटी होगी किस से इस वाली positive value से तो बन गया x से एक जगा बड़ा बन रहा एक छोटा तो क्या लिखेंगे सिधा का सिधा can't be determined clear moving to the next question अब easy लग रहा हो को चीज़ें आपको here is a question x square minus 6x plus 9 equal to 0 y square minus 11y plus 24 equal to 0 so students यह जो छोटी-छोटी values है यही जातर examiner repeat करता है तो आपने इन पर दियान दे लेना है तो देखो roots negative अच्छा minus plus है तो मैंने को दिमाग में स्टाइग करेगा plus plus आएगा clear minus plus है तो दिमाग में स्टाइग करेगा क्या आएगा plus और plus clear बनाना है 9 plus minus करके आना चाहिए 6 तो 3 3s आ 9 3 और 3 6 होते है जो भी roots आप दिमाग में सोचो को उसके उससे divide होती है value देखो 24 लाना है 11 है अच्छा 6 चो को 24 नहीं बनेगा आरतिया 24 यस बन जाएगा 8 और 3 clear अब देखो ये दोनों values बराबन है x की तो हम लोग इसको compare करूंगा तो मैं लिखूंगा x less than y सिर्फ 3 को 8 से compare किया दोनों values से मैं तो करेंगे नहीं जाएगा एक ही को compare करेंगे और दूसरा case क्या बन रहा है आपका x equal to y clear अब ये case जो है special case है yes हमें पता है ये combination हमारा होता है x less than equal to y का तो आप इसमें से answer टिक करोगे आपका ये वाला y greater than equal to x इस तरह से देखोगे तो y greater than equal to x ये आपका इस question का right answer होगा I hope आप चीजें असान लग रही होंगी आपको clear तो इस तरह के questions आप लोगों को PDF चाही होगी तो आप मेरे को WhatsApp नमबर पे WhatsApp कर देना personally मैं आपको group में add करने के साथ साथ आपको PDFs provide कर दूँगा practice questions के clear moving to the next question so that's all for the today students I hope ये session आपको बहुत ज्यादा पसंद आया होगा अगर आपको ये session अच्छा लगा है कुछ आपको चीजें अच्छी सीखने को मिली है short tricks आपने कुछ सीखी हुई है तो आप लोग हमारे session को share करिएगा like करिएगा और channel को subscribe करिए so students जो भी हमारे social media handles है आप उस पे हमारे साथ connect हो सकते हो उनके links आपको description box में मैं दे दूँगा so thanks, thank you guys God bless you all